और प्रधानमंत्री चेहरे हमारे पास बहुत हैं, आदरणीय अखिलेश यादव जी बहुत बड़ा प्रधानमंत्री जी का चेहरा है।
तो क्या ठीकरा कांग्रेस के ऊपर फोड़ा जाएगा? कांग्रेस की रणनीति इसके लिए जिम्मेदार होगी?
देश का संविधान और देश के लोकतंत्र को बचाने के लिए साथ में आए। हमारी कोई चंडीगढ़ के मेयर इलेक्शंस हुए थे, उसमें thanks to the technology and CCTV camera तो लोकतंत्र की इन लोग ने हत्या की थी। अगर दिल्ली में उनको जनादेश नहीं मिला तो जनादेश का अपमान ये अध्यादेश को ला करके करेंगे। कोरोना की वजह से जो हमारे देश के जो भाई बहन थे उनकी लाशें जब गंगा जी के किनारे पड़ी हुई थी तो ये मध्य प्रदेश में सरकार को गिराने में बिजी थे। तो ये सरकारी तंत्र का तो दुरुपयोग भारतीय जनता पार्टी के डीएनए में आ गया है कि भारतीय जनता पार्टी की विदाई उत्तर प्रदेश की जनता ने कर दी। प्रधानमंत्री जी की आप बॉडी लैंग्वेज से देखिए कि उनको पूरा हार का एहसास हो गया।
तो अलग-अलग एग्जिट पोल और शुरुआती रुझानों के तमाम दावों के बीच अखिलेश यादव का एक अहम बयान, उनका कहना है कि चुनाव नतीजों के ठीक पहले सभी कार्यकर्ता और समर्थक सतर्क रहें, बीजेपी की ओर से चुनावों में धांधली की जा सकती है। एक बड़ा बयान दे रहे हैं, अपने कार्यकर्ताओं और समर्थकों को सतर्क कर रहे हैं। इसको लेकर हमारी ये चर्चा है। हमारे साथ समाजवादी पार्टी के स्पोक्स पर्सन फराज अहमद जी जुड़े हुए हैं। इसी मुद्दे पर बात करेंगे। अ, अखिलेश यादव का ये बयान कि अपने कार्यकर्ताओं को वो सतर्क कर रहे हैं कि बीजेपी चुनाव में धांधली कर रही है। अब इसको लेकर इस तरह की बातें भी होंगी कि भाई कभी चुनाव के टाइम जब हारने जैसी बातें होती हैं तो कभी ईवीएम को बीच में ला दिया जाता है। इस बार एक नया शिगूफा छोड़ा है कि कार्यकर्ताओं को सतर्क कर रहे हैं कि धांधली हो सकती है अधिकारियों के जरिए।
देखिए क्या है, आपका कोई छोटा भाई है जो पढ़ रहा हो, स्टूडेंट हो अभी?
जी।
आप अपने छोटे भाई की उसके जो पिछले साल के जो मार्क्स हैं उसके हिसाब से आप कह सकते हैं कि ये कैसा स्टूडेंट है। अगर मार्क्स अच्छे हैं तो जाहिर सी बात है अच्छा स्टूडेंट है। तो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय अखिलेश यादव जी इसलिए बोल रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी का जो इतिहास रहा है, आप ये देखिए कि जो अभी चंडीगढ़ के मेयर इलेक्शंस हुए थे उसमें thanks to the technology and CCTV camera, अगर सीसी सीसीटीवी कैमरा में ना पकड़ा जाता तो वो जो लोकतंत्र की इन लोग ने हत्या की थी, जो लोकतंत्र को इन लोग ने चुराया था और लोकतंत्र को इन लोग ने बंधक बनाया था, ना आपको पता चलता ना हमको पता चलता। और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी जो कह रहे हैं वो तो सुप्रीम कोर्ट पहले बोल चुका है जब चंडीगढ़ का इलेक्शन हुआ था कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला था कि ये डॉक्यूमेंटेड है कि it's a murder of democracy. अगर आप इसको हिंदी में ट्रांसलेट करिए तो ये लोकतंत्र की हत्या है। तो लोकतंत्र की हत्या किसने की? भारतीय जनता पार्टी ने की। तो जब इनका ट्रैक रिकॉर्ड ऐसा है कि जब ये मेयर के इलेक्शंस में इतनी धांधली कर सकते हैं, जब ये कैंडिडेट्स को विड्रॉ करवा सकते हैं, जब ये विपक्ष के कैंडिडेट्स को तमाम तरह के लालच दे करके और तमाम डरा धमका करके, आप देखिए सूरत में भी यही हुआ, इंदौर में भी यही हुआ। तो भारतीय जनता पार्टी किसी भी तरह से ये इलेक्शन को जीतना चाहती है और भारतीय जनता पार्टी को ये पूरी तरह से एहसास हो गया है कि इनके हाथ से चीजें निकल गई हैं। तो इसलिए हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा है कि जहां कि हमारे कार्यकर्ता जो हैं जब एक तारीख तक जब इतनी मेहनत करके यहाँ तक निकाल लाए हैं तो इनसे सजग भी रहना है, इनसे सावधान भी रहना है और हमको अपना जो हमको जनादेश मिला है उस जनादेश को ये हमारी जिम्मेदारी है कि हमको बचा करके रखना है, वरना भारतीय जनता पार्टी का चाल चरित्र और चेहरा ये है कि अगर दिल्ली में उनको जनादेश नहीं मिला तो जनादेश का अपमान या अध्यादेश को ला करके करेंगे। कोरोना काल में आप देखिए दो, 2020 में जब कोरोना की वजह से जो हमारे देश के जो भाई बहन थे उनकी लाशें जब गंगा जी के किनारे पड़ी हुई थी तो ये मध्य प्रदेश में सरकार को गिराने में बिजी थे। कर्नाटका में इन्होंने क्या किया, दिल्ली का मैंने आपको बताया। तो इनका तो ये ट्रैक रिकॉर्ड रहा है कि भारतीय जनता पार्टी जहां पर चुनाव लोकतांत्रिक तरीके से नहीं जीत पाती वहां पर हथकंडे अपनाती है।
ठीक है फराज जी, इस मुद्दे पर आऊंगा। उपचुनाव में वो काउंटर फिर ये करेंगे कि उपचुनावों में जब भी समाजवादी पार्टी को बढ़त मिलती है तब वो लोकतंत्र पे भरोसा भरोसा करने लगते हैं, इलेक्शन कमीशन पे भरोसा करने लगते हैं, चुनाव आयोग पे भरोसा करते हैं, ईवीएम पर भी सवाल नहीं उठाते हैं। लेकिन जब उन्हें लगता है कि भैया आप सीटें छिटक रही हाथ से, तब वो ईवीएम को खड़ा कर देते हैं सामने, वो चुनाव अधिकारियों की मिली भगत का आरोप लगाने लगते हैं। जब जब हार होती है तब तब ईवीएम पे और अधिकारियों पर ठीकरा फोड़ा जाता रहा है। अखिलेश यादव ने इसकी श्री गणेश कल से कर दिया इसका।
नहीं, ईवीएम देखिए, ईवीएम पर कोई ठीकरा नहीं फोड़ा जा रहा।
इस बार वही मैं कह रहा हूं कि नया शिगूफा छोड़ा, इस बार अधिकारियों को सामने लाया है कि भैया अधिकारियों के सामने अधिकारी से मिली भगत है।
तो ये ये तो हिस्टोरिकल प्रूवन एविडेंस है हमारे पास। आप रामपुर का जो बाय इलेक्शन हुआ था 35% के आसपास वो वोट पड़ा था। आप बताइए कि उत्तर प्रदेश में 35% वोटर टर्नआउट कभी आपने सुना है? पुलिस लगा करके मोहल्ले मोहल्ले में लाठी चार्ज करके डरा करके धमका करके हमारे वोटर्स को निकलने नहीं दे रहे हैं। तो ये सरकारी तंत्र का तो दुरुपयोग भारतीय जनता पार्टी के डीएनए में आ गया है। तो इसलिए हमको सतर्क, हमको भी सतर्क रहना है और आपको भी सतर्क रहना है अगर लोकतंत्र को बचाना है।
अच्छा, इससे आगे बढ़े, इससे पहले आप उत्तर प्रदेश की स्थिति बताइए, समाजवादी पार्टी को आप कितना मजबूत देख रहे हैं, क्योंकि आप यहाँ पर समाजवादी पार्टी का प्रतिनिधित्व करने खड़े हुए हैं।
मैं आपको सिर्फ इतना बता सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी की विदाई उत्तर प्रदेश की जनता ने कर दी है। ये मैं आपको इतना बता सकता हूं कि भारतीय के, कहा जाता है ना कि दिल्ली का रास्ता उत्तर प्रदेश और लखनऊ से जाता है, तो उत्तर प्रदेश की जनता ने ही इनकी सरकार बनवाई थी पिछली बार 2014 और 2019 में, और उत्तर प्रदेश की जनता इनकी सरकार हटाने जा रही है।
और अगर और अगर विदाई नहीं होती है तो फिर ठीकरा तो है अधिकारियों पर फोड़ने के लिए आप लोग रेडी हैं।
नहीं, विदाई तो कैसे नहीं होगी, विदाई हो गई है। अब ये पल्स है, हम लोग हम लोग सारी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में गए हैं, एक एक वोटर से बात की है। आज की तारीख में भारतीय जनता पार्टी की जो कुशासन रहा है, आप देखिए प्रधानमंत्री जी ने अक्सर बात करते थे कि इस देश में चार कास्ट हैं, यूथ की बात करते थे, वुमेन की बात करते थे, किसानों की बातें करते थे और चौथी शायद मजदूरों की बातें करते थे। अगर खाली आप यूथ की बात करिए, आप तो यूथ हैं, वर्ल्ड बैंक ने भी क्या बोला है कि India is risking its demographic dividend. आप जो हैं, जो और जो यूथ यहाँ पे खड़ा हुआ है, ये आज की तारीख में भारत के लिए डेमोग्राफिक डिविडेंड है, मगर भारतीय जनता पार्टी की जो कुरीतियां हैं, उन्होंने जो हमारा डेमोग्राफिक डिविडेंड था उसको डेमोग्राफिक लायबिलिटी बना दिया है और उसके बाद में वर्ल्ड बैंक को ये कहना पड़ रहा है। तो भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री जी, अच्छा एक चीज और है, अब प्रधानमंत्री जी एक नई चीज लाए थे, वो लाए थे कि गांधी मूवी बनने से पहले गांधी जी को शायद लोगों ने जाना। इसका मतलब अगर चौदहवीं का चांद गाना ना आया होता तो हम लोग चांद को भी ना जानते कि चांद कोई चीज होती है। तो ये तो मतलब प्रधानमंत्री जी को अपनी हार का ही अच्छी तरह से एहसास हो गया है कि वो ऐसी अनाप शनाप बातें कर रहे हैं। और आप बॉडी लैंग्वेज से देखिए, प्रधानमंत्री, खासकर प्रधानमंत्री जी की आप बॉडी लैंग्वेज से देखिए कि उनको पूरा हार का एहसास हो गया, क्योंकि अगर उन प्रधानमंत्री जी से बोलिए कि प्रधानमंत्री जी महंगाई बहुत बढ़ रही है तो कहेंगे ये आपकी भैंस खोल ले जाएंगे। अगर प्रधानमंत्री,
ठीक है, ठीक है फराज साहब, यूपी के दो लड़कों पर बात कीजिए। दो यूपी में दो लड़के राहुल यादव, राहुल गांधी और अखिलेश यादव का एकजुट होना एक बड़ा कौतूहल का विषय बना। पिछले विधानसभा चुनाव में जब वो एक हुए और उसके बाद जब हार का सामना किया तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुखर तौर पर एक दूसरे के विरोधी नजर आए। अब एक बार फिर सियासी लाभ को देखते हुए एक साथ हुए हैं। अगर नतीजे जिस तरह का उनका रुझान है उस तरह नहीं आए तो फिर क्या एक बार फिर उन दोनों में विरोध देखने को मिलेगा?
नहीं, देखिए, आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी हमारे अखिलेश यादव जी और आदरणीय राहुल गांधी जी देश का संविधान और देश के लोकतंत्र को बचाने के लिए साथ में आए। हमारी कोई, हमारी कोई अपनी पर्सनल वो नहीं है कि हम अपनी किसी महत्वाकांक्षा की वजह से हम कांग्रेस पार्टी और समाजवादी पार्टी, नहीं, आपकी वजह से हम लोग एक साथ आए हैं। क्योंकि अगर ये इलेक्शन जो 2024 का हुआ है ये कोई आसान इलेक्शन नहीं है। 100% आप मान के चलिए कि अगर ये लोग सरकार में आ गए तो ये संविधान बदल देंगे। आप लल्लू सिंह की तो बात छोड़िए, आप देव, देवब्रतो रॉय को देख लीजिए, जो chief adviser, chief, chief economic adviser थे प्रधानमंत्री जी के, उन्होंने क्या कहा था कि constitution is a colonial legacy. अब भारत का संविधान क्या कॉलोनियल लेगेसी है? लेकिन ना प्रधानमंत्री जी ने उसके ऊपर कुछ बोला, ना अमित शाह जी ने उसके ऊपर कुछ बोला। लल्लू सिंह जी बोल रहे हैं कि संविधान बदल देना चाहिए, इनके और जो एमपीज हैं वो भी संविधान के ऊपर कह रहे हैं। तो 2024 का ये जो इलेक्शन है ये इसीलिए, इसलिए राहुल जी और अखिलेश जी, अखिलेश, आदरणीय अखिलेश यादव जी साथ में आए हैं कि भारत के संविधान को अगर सुरक्षित रखना है तो इनको 2024 में हराना होगा।
ठीक है, ये सवाल मैंने इसलिए पूछा क्योंकि बीते रोज जेपी नड्डा का बयान एक काफी सुर्खियों में बना था कि सत्ता के लोभी राहुल गांधी और अखिलेश यादव एक साथ आए हैं, बस नतीजा आ जाने दीजिए, इन दोनों के बीच सिर्फ फुटौवल जो है एक बार फिर देखने को मिलेगी। सत्ता के लालच में ये दोनों एक साथ आए हैं प्रोपोगंडा के तौर, अपना एक प्रोपोगंडा के तहत।
देखिए, सत्ता की लालच में टीडीपी और भारतीय जनता पार्टी का अलायंस बनता है आंध्र प्रदेश में। अब मैं बोलिएगा आपकी मैं टीडीपी कहां से ले आया? अरे साहब, टीडीपी के मैनिफेस्टो में लिखा हुआ है कि वो मुसलमानों को आरक्षण देंगे और प्रधानमंत्री जी गला फाड़ फाड़ करके बोलते हैं कि आपका आरक्षण लेकर के और आपका मंगलसूत्र लेकर के मुसलमानों में बांट देंगे। तो सत्ता की लोलुपता तो वहां पर है कि आप एक दूसरे की विचारधारा को कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे हैं। हमारी और राहुल जी की कांग्रेस और समाजवादी पार्टी की विचारधारा कहीं से कॉन्ट्रडिक्ट नहीं हो रही है। हम लोग तो ये कह रहे हैं कि हम देश का लोकतंत्र और देश का संविधान बचाने के लिए आए हैं। आप, आप ये देखिए कि ओम प्रकाश राजभर जी पानी पी पी करके उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आदरणीय योगी जी को क्या-क्या बोलते थे। आज ओपी राजभर जी और भारतीय जनता पार्टी साथ में है। तो ये भारतीय जनता पार्टी का दोहरा चरित्र है कि वो पानी पी पी करके पहले एक दूसरे को गाली देंगे और उसके बाद में सत्ता की लालच और लोलुपता के लिए फिर से साथ में आ जाएंगे।
अच्छा ठीक है, पानी दी पी पी के गाली देंगे। आप ये बताइए, अखिलेश यादव को क्या आप केंद्र का प्रधानमंत्री चेहरा मानते हैं?
देखिए, मैं पर्सनल तौर से चाहता हूं, मैं समाजवादी, मैं ये मेरी चाहत है, आप इसको ब्रेकिंग न्यूज ना ले लीजिएगा, दिस इज माय विश के आद, के आदरणीय अखिलेश यादव जी इस देश के प्रधानमंत्री बने। लेकिन, लेकिन इसका फैसला जब हमारी 300 के ऊपर सीटें आ जाएंगी तो जो हमारी कोऑर्डिनेशन कमेटी होगी वो लेगी, जो भी फैसला होगा वो मान्य होगा।
फिर तो फिर से सिर्फ सिर्फ उटौल देखने को मिलेगा। राहुल गांधी और अखिलेश यादव, ममता बनर्जी, केजरीवाल सब आपस में INDI गठबंधन में प्रधानमंत्री का दावा तो क्योंकि जब सब पेश कर रहे हैं, उनके सारे समर्थक आपकी तरह कार्यकर्ता समर्थक सब चाहते हैं कि मेरा नेता प्रधानमंत्री के तौर पर स्थापित हो, तो सभी पार्टी के, इवन आपके कांग्रेस के सभी समर्थक यही चाहते हैं। अभी कांग्रेस नेता से एक मैं बात कर रहा था, वो चाहते थे कि राहुल गांधी प्रधानमंत्री बने, तो आगे चल के ये स्थिति
देखिए, मेरी ये चाहत है कि आदरणीय मेरी ये चाहत है कि आदरणीय अखिलेश यादव जी प्रधानमंत्री बने, लेकिन अगर हमारी कोऑर्डिनेशन कमेटी ने एक्स नाम पर मोहर लगा दी तो मैं उसके साथ हूं, खत्म बात।
ठीक है, सवाल में और गहराई से जाते हैं, india गठबंधन का प्रधानमंत्री चेहरा
अब वो तो पता चल जाएगा ना, दो तीन दिन में पता चल जाएगा। जहां इतना इंतजार किया वहां और इंतजार कर लीजिए। और प्रधानमंत्री चेहरे हमारे पास बहुत हैं।
तो
आदरणीय अखिलेश यादव जी बहुत बड़ा प्रधानमंत्री जी का चेहरा है। 2012 से 2017 के बीच में जिस तरह से आदरणीय अखिलेश यादव जी ने उत्तर प्रदेश को एक नई दिशा दी, एक नया आयाम दिया, तो उन्होंने तो प्रूव किया है कि वो बहुत ही अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर हैं, बहुत ही अच्छे एक पॉलिटिशियन हैं, बहुत ही अच्छा, बहुत ही एक जन सेवा का उनका जो भाव है वो बहुत जबरदस्त है। तो एक वो शानदार चेहरा है।
ठीक है, और बतौर प्रधानमंत्री अखिलेश यादव और राहुल गांधी में आप किसको बेहतर मानते हैं?
देखिए, दोनों में अलग अलग क्वालिटीज हैं। राहुल गांधी जी में भी बहुत क्वालिटीज हैं, अखिलेश यादव जी में बहुत ही क्वालिटीज हैं, और ये कंपैरिजन करना इज वेरी डिफिकल्ट कि आप कि आपकी ये आंख ज्यादा अच्छी है कि जो।
ठीक है, आप डिप्लोमेटिक जवाब दे रहे हैं क्योंकि आपकी भी एक पृष्ठभूमि है। एक सवाल मेरा आखिरी आपसे ये कि प्रियंका प्रियंका गांधी को पिछली बार विधानसभा चुनावों में जब उत्तर प्रदेश में नेतृत्व दिया गया और पूरी तरह से मुंह के बल गिरी कांग्रेस उत्तर प्रदेश में। इस बार अगर समाजवादी पार्टी का रिजल्ट जो है वो इच्छा के मुताबिक नहीं जाता है तो क्या ठीकरा कांग्रेस के ऊपर फोड़ा जाएगा? कांग्रेस की रणनीति इसके लिए जिम्मेदार होगी? क्योंकि समाजवादी पार्टी के साथ पिछले जितने रिजल्ट्स हैं, जब समाजवादी के पार्टी के साथ कांग्रेस आई तो बंटाधार तय होना मान लिया जाता है।
नहीं, देखिए, ऐसे बंटाधार आप नहीं बोल सकते। अब एक मैं आपको एक वाकया बताऊं कि श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी एक शायद मथुरा से चुनाव लड़े थे, उनकी जमानत जब्त हो गई थी, तो क्या भारतीय जनता पार्टी का बंटाधार हो गया था? अटल बिहारी वाजपेयी जी एक बहुत बड़े नेता थे। ये लोकतंत्र है, लोकतंत्र में जीत और हार होती रहती है। भारतीय जनता पार्टी दो सीटों से थी, आज उनका बहुमत आ गया है, बहुमत जो है जनता का मैंडेट सर आंखों पर। तो ये नहीं कह सकते कि अगर कोई एक इलेक्शन कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हारी है तो वो बंटाधार हो गया। नो, ये तो लोकतंत्र के लिए एक शुभ संकेत है कि भारतीय जनता पार्टी आई थी, जनता ने उनको जनता ने उनको मौका दिया, वो परफॉर्म नहीं कर पाए, काम नहीं कर पाए, अब भारतीय जनता पार्टी की विदाई हो रही है।
ठीक है फराज साहब, बहुत शुभकामनाएं आपको।
बहुत बहुत धन्यवाद।
आ, समाजवादी पार्टी के बेहतर भविष्य के लिए हमारी शुभकामनाएं और नतीजे जो भी हों हम लगातार आप तक यूं ही पहुंचा रहे हैं। मैं Prriyyank Vajpai, शुक्रिया, नमस्कार।